नमस्कार, मैं हूं Dr.y rakhi। कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का स्वागत अभिनंदन करती हूं। चंद्र ग्रहण मकर राशि में लगा तो आप में से बहुत सारे लोगों ने मुझे व्हाट्सअप किया कि आप मकर राशि के बारे में बताएं। मैं आपको बता दूं, पहले तो डरने की ज़रूरत नहीं, लेकिन ग्रहण कोई अच्छी चीज़ नहीं होती। जब भी ग्रहण लगता है तो कुछ ना कुछ बुरा असर दिखता ही है। पूरी दुनिया पानी पानी, जल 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 हो रही है, क्योंकि चंद्रमा जल तत्व का ही कारक है। चंद्रमा मन का कारक है, तो मन तो डिस्टर्ब होता है ना। घर में पानी आ जाए या दुनिया में सुन लें वहाँ पानी या बिल्डिंग ढह गई तो दिल परेशान और ख़राब होता है। खुश रहने की ज़रूरत है। मकर राशि वालों काले रंग के कपड़ों को टाटा बाय बाय कर दें तो बेहतर रहेगा। मकर राशि वालों को सावन के इस पावन महीने में शंकर भगवान की पूजा करनी चाहिए। शंकर भगवान के किसी तीर्थ पर होकर आना चाहिए, किसी ज्योतिर्लिंग के दर्शन करने चाहिए। आपको शनि की पूजा करने से, शिव की पूजा करने से आपके ऊपर इस ग्रहण का कोई भी असर नहीं होगा। अपने वजन के बराबर कच्चा कोयला लेकर जल प्रवाह कर दें। आपको लगेगा कि इससे तो पोल्यूशन होगा। मैं आपको बता दूं कि कोयला जाकर धरती नदी में बैठ जाता है। बहुत सारे जीव जंतु ऐसे हैं, ऐसी मछलियां हैं जो उसको खाती हैं, क्योंकि वो लक्कड़ होती है और पोल्यूशन भी खत्म होता है, क्योंकि कोयला जो है नदी को साफ करता है। आप जब कोयले को नदी में बहाते हैं तो वो जितनी भी नदी के अंदर गंदगी होती है उसे एब्जॉर्ब कर लेता है और नीचे बैठ जाता है और नदी साफ होती है। तो ज्योतिष के अंदर कभी कोई ऐसा उपाय नहीं बताया गया जिससे आपका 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 पोल्यूशन बढ़े। लेकिन मकर राशि वाले अगर अपने वजन के बराबर कोयला, कच्चा कोयला पानी में बहाते हैं तो उनके लिए बेहतर रहेगा। ग्यारह शनिवार ग्यारह नारियल, ग्यारह शनिवार ग्यारह नारियल, हर शनिवार ग्यारह नारियल लेकर शनि मंदिर में अर्पण कर कर आना है। इससे भी आपको इस ग्रहण का कोई असर नहीं दिखेगा। पत्नी के साथ झगड़ा होगा, गुस्सा आएगा, लांछन लगेगा, बच्चों के साथ अच्छा समय नहीं बिता पाएंगे, बच्चों की तरफ से कोई बैड न्यूज़ मिलेगी, मन परेशान रहेगा, रिश्ते टूटते हुए नजर आएंगे, सब कुछ आपके रिश्तों पर दिखाई देगा। तो अपने रिश्तों को बचाने के लिए अगर मकर राशि वाले इस ग्रहण के दुष्प्रभावों से बचना चाहते हैं तो छोटे उपाय। ओम नमः शिवाय की एक माला आपको करनी है। आपको शिव शंकर के मंदिर में जाकर उनको सिंदूर अर्पण करना है। जी हाँ, और ये भी याद रखें कि आप जितने ज़्यादा बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ाएंगे उतना ही आपको सावन के इस पावन महीने में ग्रहण से बचने का मौका मिलेगा। मकर राशि पर इसका असर अगले छः महीने तक दिखेगा और सबसे ज़्यादा एक सौ बीस दिन तक दिखेगा। तो मकर राशि वालों, घबराने या परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। शंकर की पूजा कीजिए। ये आपकी किस्मत है कि सावन के महीने में ये ग्रहण लगा है, तब आपका भला हो सकता है जब आप भगवान शिव की पूजा से, आराधना से बच सकते हैं। गंगा जल आपको हर रोज पीना है, कम से कम अगले छः महीने गंगा जल ज़रूर पीजिए। इससे आपका मन भी शुद्ध होगा और आपके घर में लड़ाई झगड़े भी नहीं होंगे और ग्रहण से भी आप बच पाएंगे। आपको एक कार्य और करना है, चांदी का एक चंद्रमा छोटा सा बाजार में बहुत आसानी से मिलता है, अर्ध चंद्रमा चांदी का लेकर उसे अपनी जेब में रखना है मकर राशि वालों, ये भी आपके लिए बहुत लाभदायक रहेगा। ज़िंदगी खूबसूरत है, बाकी सोच को अच्छा और बढ़िया रखिए, ज़बान को बंद रखिए, उस पर जिप लगा लीजिए, किसी के आगे ज़्यादा मत बोलिए, पैसों को का जो लेन देन है वो सोच कर संभल कर करिए, आंख बंद कर कर किसी पे भी विश्वास करना आपके लिए घातक सिद्ध होगा। अगर आपको मेरी बातें या चैनल पसंद आए तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें ताकि मकर राशि वालों का भला हो। और मकर राशि वालों, जो मन चंगा तो कटौती में गंगा, होना तो वही है जो प्रभु ने रख रखा है। लेकिन जब मेरे हाथ में चोट लग जाए और मेरे हाथ में प्लस्तर हो तो मैं अपनी उंगली को पकड़ के लिखना शुरू नहीं करूंगी, उसे संभाल कर और बचा कर रखूंगी। अपने आप को आपको इस ग्रहण से बस इसी तरह से बचाना है। नमस्कार।